अब ही जगरनाथ जी रथा यठा का टेट हूँ है और हम लोग जा रहे हैं आज मेरा प्रोग्राम भी है रात्पोगी गोविंदम भी है और उससे पहले भी एक प्रोग्राम है जिसके बारे में डीटिल में आप सब को पहुंचके बताऊंगी तो जहाँ पे गुंडी चा मंदिर है, वो हमारे गठ के पास ही है पापा अभी है, ऑफिस में तो हम लोग या रहे हैं रिक्षा से तो पापा ऑफिस गए हैं तो गाड़ी उनके पास है, तो रिक्षा से ही जा रहे हैं तो आप वाच्ट कि पिराप सब्कु दिखांगी, दर्शन पराऊंग। देखिए, आम गुंडी चा मंदिर में आ गए हैं, और जगना जी का दर्शन भी कराएं आपको अंदर, तो आपको सब स्टॉल्स जीरे जीरे गुमा के दिखाऊंगी, यह पर बहुत साए स्टॉल्स लगे हुए प्रशादम के कांटर्स पी है, और बहुत आनंदार आ रहे है यह जो स्टॉल है, यह है गीता स्टॉडी सर्कल का स्टॉल, तो यहाँ पर क्वीज चल रहा है, और बगवत गीता के ऊपर समझाया जा रहा है, क्वीज भी चल रहा है, तो आपको सामने इसे दिखाँगी, यही पर मेरी मम्मी का भी सेवा है, यहाँ पर क्वीज चल रहा ह और यह एक्जामिनर्स बेठे हुए है और अंदर प्रीचिंग का सेवा चल रहा है यहाँ पे लोग आते हैं उनको समझाया जाता है यह देखिए यह मेरा छोटा भाई है कुछ छोटा साह है तुम्हारे इच बता हूँ कितने साल के हो तुम आठ साल का है फिर पे कितना प्रीचिंग कर रहा है लोगों के पास जा जा के समझा रहा है कि आप लोग आई है गीता स्टाडी सर्कल के स्टॉल में यह दिखनी फ्लेट्स डिस्रिब्ट कर रहा है लोगों में लोगों को जा जा के समझा रहा है इतने चोटे एच से इतना ज् कि अभी थोड़ी दरबाद ही हम लोग साथ में तयार हूंगे गीद गोविनदम, पृत्य शेवा भी है और साथ में जगनात और लक्षमी जी साथ में कुछ खेल खेलते हैं, क्या खेलते हैं, कैसे खेलते हैं. नो में बताऊंगी, ready होके मेरी लक्षमी भी आने वाली होगी मैरी लक्षमी मतलब जो लक्षमी बनने वाली है मैं जगनात बनने वाली हूँ तो इसलिए मैं काप तैयार होके आई हूँ, इसलिए ऐसे आई हूँ अब रात को आप सब को दिखाने वाली हो तो में रथया अफ्तरा के दिन मुबाइल लेके नहीं आई थी इसलिए आप सब को दर्शन नहीं करा पाई थी तो आज क्योंकि बहुत भीड होती है तो मुबाइल लेके फिर हम स्ट्रीट में डांस करते हुए भी जाते है तो आज आप सब को रत का दर्शन कराती हूं दूस से ही आप सब लोग जै जगनात कमेंट्स में जरू लिखिएगा मैं जगनाजी से आपकी और आपके फैमिली के हुआ है कि यहां पर रत रखा हुआ है और इसके ठीक सामने है स्टेज तो यहां पर चल रहा है कल्चरल प्रोग्राम तो अभी स्टार्ट होने वाला है मेरी मम्मी का भजन भी है अज थोड़ी दिल में स्टार्ट होने वाला है मौसम देख के लगता है कि बारिश आने वाली है तैसे बारिश होना बहुत शुब लक्षन होता है और स्पीशिस साइन होता है भगवान खुश होते हैं तब ही वारिश होती है कि इस वेरी और स्पीशिएस है कि यह गुंडी चा मंदिर है देखी दूर से सामने बुक स्टॉल है वहां पर हीता स्टाड़ी सर्दल का स्टॉल है इसे बहुत सारे स्टॉल है जो लोग दुरुगापूर में रहते हैं वो लोग जरूर आईए दुरुगापूर में आके रथयात्रा में जगन्ना जी का दर्श्रन कीजे ऐसा मौका दुबारा नहीं मिलेगा जगन्ना जी अपने मौसी के घर आए अपने भाई बहन के साथ तो यह मौका है आके आप लोग भी आनंद लीजे यू मस्ट कम यू शुद कम यू शुद हाब दर्शन इस डवरी ब्लेस्ट ऑपरचुनिटी की चगन्ना जी हमको अपनी दर्शन दे रहे हैं तो अभी मेरे मम्मी का भजन होने वाला है उसके बाद शायद हम जाये तयार ह तो आप सब को दिखाऊंगी सामने से मम्मी का है और भी दो मातर जी का है मेरे भाई का है तो यह देखिया बजन स्टार्ट होने वाला है तो मैं आ गई और भी थोड़ी दे में तो मैं जगन्ना जी बनी हूँ रे नो रे ना रे ना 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 अरे कृष्णा तो अभी आप लोग जो देख रहे हैं इसमें से मैंने म्यूजिक अटा दिया है क्योंकि उससे copyright आ जाता है तो इस पे एक भजन चल रहा था और यहां पे हो क्या रहा था exactly मैं बता दू यहां पे जगनात और महालक्ष्मी तो मैं जगनात बनी थी और पल लवी बनी थी महालक्ष्मी तो हम लोग खेल रहे थे कोडी खेलो जिसको बोलते है ओडिया में तो य भी खेलो यानि कि चैस या गैंबलिंग खेलते हैं जिसमें क्या होता है कि हर बार जगनात जी महालक्ष्मी से हार जाते हैं उसके बाद एक एक करके महालक्ष्मी उनसे कुछ न कुछ मांगती है जैसे पहले बोलती है कि ठीक है आप हार गए अपना मुकुट दे दो उसके है ये प्रभू अब आप अपने आपको ही मुझे दे दो तो ऐसे ये जो जगनाजी और महालक्ष्मी की सुन्दर लीला है ये अधुत लीला का जो प्रेजेंटेशन है ये हमसे बोला गया था प्रेजेंट करने के लिए तो ये हमने ट्राइ हमसे प्रेजेंटेशन है हमसे चूँते है कि लीला कि अचूँते है जो पोग्ड़ी तो मैंने रिए चूँते है जो लीला कि बोलेव दे चल्राइब के रिए वाच्छी आपका प्रेखका हमसे जो बाइब तो यह जो माला आप देख रहे हो यह मुझे मिला था जब मैंने गीत कोविंदम रित्य किया था उसके बाद और एक माला जो मैं पहनी हुई हूँ वो भी मुझे पहले मिला था कोड़ी खेलो के टाइम दो दो माला मिला था और गीत कोविंदम रित्य का वीडियो मेरे पास है नहीं तो मैं अपलोड नहीं कर पाए तो मैं अपलोड नहीं